स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel confusion 9.2.11 में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे बिहार कर्मचारी चयन बिहार कर्मचारी चयन आयोग बिहार एसएससी के तरफ से जो तृतीय स्नातक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का जो विज्ञापन निकाला गया है, उसमें से बहुत सारे छात्रों का कमेंट्स आ रहा था कि सर हम आवेदन जो मेरा रिजर्वेशन कैटेगरी है या फिर नॉन क्रीमी लेयर है वो हम कब फिल करेंगे या फिर के इंटरव्यू के टाइम बनवा लेंगे तो सर चलेगा, या फिर एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय हमको सबमिट करना होगा। और जो शादीशुदा महिलाएं हैं उनका कन्फ्यूज़न है कि सर हम कहाँ से बनवाएंगे अपना जाति प्रमाण पत्र या फिर जो हमारा मूल निवास प्रमाण पत्र है हस्बैंड के साइड से या फिर पिता के साइड से, तो वो सारा कुछ इसमें डिटेल विथ प्रूफ के साथ हम लोग देखने वाले हैं और सारा कन्फ्यूज़न आपका हम दूर करेंगे इस वीडियो में कि कौन सा आवेदन पत्र आपको फॉर्म फिलअप करते समय आपके पास होना चाहिए, वो भी अनिवार्य रूप से, ठीक है। अगर नहीं होगा तो आपको इंटरव्यू के टाइम में आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हम लोग एक एक करके देख लेते हैं डिटेल। तो यहाँ वैकेंसी वाइज हमने बता दिया था पहले वीडियो में, लेकिन आज जो हम लोग इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो प्रमाण पत्रों से संबंधित बात कर रहे हैं कि किन लोगों को क्या-क्या प्रमाण पत्र चाहिए आवेदन भरते समय, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक बार करके देख लेते हैं। एक चीज़ यहाँ पे आप लोग नोट कर लें कि जो भी रिजर्वेशन कैटेगरी है वो भारत सॉरी बिहार के जो मूल निवासी है उन्हीं को ही देय होगा। देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि बिहार अधिनियम पंद्रह ऑब्लिक दो हज़ार तीन मूल के आलोक में राज्याधीन सेवाओं में आरक्षण का लाभ राज्य के मूल निवासी को ही देय होगा। यानी जो मूल वासी होंगे उन्हीं को ही देय होगा केवल आरक्षण का लाभ, और बिहार राज्य के जो बाहर के निवासी होंगे उनको आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा। और एक चीज़ यहाँ पे और नोट कर लें आप लोग, देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि ऑनलाइन आवेदन समर्पित करते समय अस्थायी निवास प्रमाण पत्र का नंबर तथा तिथि तथा निर्गत करने वाले प्राधिकार का पदनाम अंकित करना होगा, जिसे काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। तो आप लोग को यहाँ पे क्लियर हो गया है साफ-साफ कि अगर जो रिजर्वेशन का अगर लाभ लेना चाहते हैं तो वो तो अपना स्थायी निवास प्रमाण पत्र बनवा लें मूल निवासी का, क्योंकि जब आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो यहाँ पे साफ-साफ लिख दिया गया है कि आवेदन करते समय उनको अस्थायी निवास प्रमाण पत्र जो निर्गत किया जाएगा उसका नंबर यानी प्रमाण पत्र संख्या नंबर और कब निर्गत किया गया वो तिथि और निर्गत करने वाले जो प्राधिकार हैं उनका पदनाम उनको एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय ही चाहिए। अगर आपने मान लीजिए कि अस्थायी निवासी हैं और अस्थायी निवास प्रमाण पत्र नहीं बनाए हैं तो आप ये नंबर तिथि निर्गत नहीं कर पाएंगे, तो आपको मजबूरी बस आपको जनरल से अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि उस समय तक आपके पास अगर नहीं होगा तो आप फिलअप भी नहीं कर पाइएगा।
और यही जो आप ऑनलाइन आवेदन भरते समय जो देंगे प्रमाण पत्र संख्या, वही आपको काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। दूसरा नहीं, ये नहीं कि काउंसलिंग के समय हम फिर से नया बनवा लिए और वो वाला दे दिए तो वो भी मान्य नहीं होगा। तो एक चीज़ क्लियर कर दीजिए, यहाँ पे क्लियर हो गया है और साफ साफ अक्षरों में भी लिखा गया है, ठीक है। अब आइए यहाँ पे बुरा आरक्षित कोटि के अभ्यर्थी अपनी जाति के अनुरूप पूर्ण रूप से संतुष्ट होने के पश्चात ही आरक्षण कोटि का दावा ऑनलाइन आवेदन के संबंधित कॉलम में करेंगे एवं ऑनलाइन आवेदन करते समय उनके पास आरक्षण कोटि के अनुरूप सक्षम प्राधिकार से निर्गत वांछित प्रमाण पत्र उपलब्ध होना अनिवार्य होगा। किसी भी प्रकार की त्रुटि होने पर आरक्षण का दावा मान्य नहीं होगा। और एक चीज़ नीचे ही यहाँ पे कहा गया कि ऑनलाइन आवेदन पत्र में दावा किए गए आरक्षण श्रेणी में किसी भी परिस्थिति में परिवर्तन नहीं किया जाएगा तथा इस संबंध में किसी भी आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर आपने गलत आरक्षण का दावा कर दिया है तो उन्हें अनारक्षित श्रेणी में ही माना जाएगा। अब आइए जो एक इम्पॉर्टेंट है, यहाँ पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए उनको अभ्यर्थियों के लिए राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र और अस्थायी निवास प्रमाण पत्र बनाना होगा और संबंधित प्रमाण पत्र को काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा, लेकिन फॉर्म फिलअप करते समय उनको चाहिए। अब आइए यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो है वो ज़्यादा कन्फ्यूज़न में रहते हैं। तो यहाँ पे देख लें कि पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए क्या कहा गया है। पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग श्रेणी के आरक्षित उम्मीदवारों के लिए अपने अस्थायी अधिवास राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित सक्षम प्राधिक सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्गत क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र मान्य होगा। यानी कि एनसीएल नॉन क्रीमी लेयर उनको बनवाना पड़ेगा पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग दोनों के लिए। और यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने के समय क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र अभ्यर्थियों के पास भौतिक रूप से उपलब्ध होना अनिवार्य है, जिसकी निर्गत संख्या, तिथि तथा ऑनलाइन आवेदन के निर्दिष्ट कॉलम में अंकित करना होगा। अब आपका यहाँ पे सारा कंफ्यूजन दूर हो गया और यही इंक्वायरी मुझे सबसे ज़्यादा आ रही थी लोगों के द्वारा कि सर मैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग का हूँ तो क्या मुझे भी एनसीएल यानी कि नॉन क्रीमी लेयर बनवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे साफ-साफ कहा गया है कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग दोनों के लिए आपको नॉन क्रीमी लेयर बनवाना पड़ेगा और उसकी जो निर्गत संख्या है और ऑनलाइन आवेदन करते समय उसको आपको फिलअप करना पड़ेगा, किस तिथि को निर्गत किया गया है वो भी आपको फिलअप करना पड़ेगा।
साथ में यहाँ पे लिखा गया है कि पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की श्रेणी के अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन में अंकित क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र को काउंसलिंग के समय मूल रूप में प्रस्तुत करना आवश्यक होगा और एक वर्ष से अधिक पुराने क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र की स्थिति में विहित प्रपत्र 18 बी में स्वघोषणा समर्पित करना होगा। अगर मान लीजिए कि आपका क्रीमी लेयर बना हुआ अगर एक वर्ष का है तब तो ठीक है, लेकिन अगर उससे पुराना बना हुआ है तो कोशिश कीजिए कि नया बनवा लें, और अगर नहीं बनवा पाते हैं तो आपको फिर विहित प्रमाण पत्र 18 बी में स्वघोषणा समर्पित करना होगा और काउंसलिंग के समय उक्त प्रमाण पत्र और स्वघोषणा पत्र समर्पित करने पर अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा। और स्वघोषणा अगर आप काउंसलिंग के समय समर्पित नहीं कर पाते हैं तो आपको आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा और आपको अनरिजर्व की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को ये चीज़ क्लियर हो गया है कि हर हाल में आपको सारे प्रमाण पत्र फॉर्म फिलअप करने के दौरान उससे पहले ही बनवा लेना होगा और फॉर्म करते समय उस आवेदन का जो आप लोग सर्टिफिकेट बनवाइएगा, जातीय हो गया, आवासीय हो गया, नॉन क्रीमी लेयर होगा, ठीक है, एस सी एस टी का हो गया, वो उसका आपको आवेदन संख्या, डेट वगैरह सब कुछ उसको फिलअप करना पड़ेगा। और अब आइए विवाहित महिलाओं के लिए, तो आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं का जाति क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, देखिए महिलाओं का जाति यानी कि कास्ट और नॉन क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम से होना चाहिए, और जो जाति आवासीय जो बनाएंगे वो उनके पिता के पता से निर्गत होना चाहिए। तो आपको अब क्लियर हो गया होगा, जो भी विवाहित महिलाएं होंगे वो अपने हस्बैंड के घर से जो है उसके एड्रेस से नहीं बनवाना होगा कोई भी चीज़, वो अपने पिता के यहाँ जाएं और पिता का जो एड्रेस है, उनके महिला का जो पिता का एड्रेस है उनके पता से और उनके पिता के नाम से अपना जो है जातीय, आवासीय और नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र बना लें, न कि अपने पति के नाम से और पता से बनवाएं। अगर आप अपने पति और आ, पति के नाम और पता से बनवा लेते हैं तो ये इनवैलिड हो जाएगा और आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये गलती आप लोग न करें, क्योंकि ये अक्सर देखा गया है कि जो विवाहित महिलाएं होते हैं वो अपने हस्बैंड के एड्रेस से और उनके नाम से अपना सारा कुछ बनवा लेते हैं, तो ये इनवैलिड रहेगा। विवाहित महिलाओं को अपने पिता के नाम से ही सारा कुछ बनवाना पड़ेगा और पिता के एड्रेस से ही जो होगा वो सारा कुछ अलॉट होगा। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको क्लियर हो चुका है। अब हम समझते हैं कि यहाँ पे एक चीज़ और है, देख लीजिए कि प्रारंभिक परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक जो अभ्यर्थी जिस आरक्षण श्रेणी में होंगे वही मान्य होगा।
यानी कि आप जो है ऑनलाइन आवेदन भरते समय जिस श्रेणी में आप फिलअप करेंगे वही श्रेणी मान्य होगा, बाद में उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग का निकल के आ चुका है सारा डिटेल। अब मुझे लगता है कि अब किन्हीं को कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह गया है कि प्रमाण पत्र कब बनाए, कब चाहिए, फॉर्म फिलअप करते समय उसका ज़रूरत है या नहीं है, नॉन क्रीमी लेयर किनको बनवाना है, वो सारा कन्फ्यूज़न आप लोग का दूर हो गया है। अब कुछ लोग सिलेबस पे बात करते हैं तो यहाँ पे देख ले सिलेबस जो है इसका पीटी का, वो आप लोग जानते हैं कि तीन सेक्शन में आएंगे। पीटी में डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे, दो घंटे पंद्रह मिनट इसका टाइम रहेगा और जिसमें सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान एवं गणित और मानसिक क्षमता जांच यानी कि रीजनिंग यहाँ पे रहेगा। तो देखिए सामान्य अध्ययन से आपको यहाँ पे 75 क्वेश्चन रहेंगे और सामान्य विज्ञान से 25, गणित से 25 और मानसिक क्षमता जांच से आपको 25 रहेगा, यानी कि 25 इधर पचास, पचहत्तर और इधर पचहत्तर, डेढ़ सौ क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा जाएगा। और एक बार आप लोग सिलेबस डाउनलोड कर करके यहाँ पे टॉपिक देख लें कि क्या-क्या होगा, ठीक है। तो ये सारा कुछ आप लोगों को मैंने इंपॉर्टेंट तथ्य बता दिया है कि क्या-क्या पढ़ना है, सिलेबस भी है यहाँ पे। और वैसे तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दिया गया है। जो मेरा मेन मुद्दा था वो मैंने आपको क्लियर कर दिया कि प्रमाण पत्र आपको कब तक का बना होना चाहिए, कब तक का वैलिड होना चाहिए, और अगर आपको नहीं है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा अगर आप समय रहते नहीं बनवा लेते हैं तो, क्योंकि ऑनलाइन आवेदन भरते समय उसका सारा जो है डिटेल भरना पड़ेगा आपको फॉर्म भरते समय ही। और वही आपको काउंसलिंग के टाइम में वही प्रमाण पत्र जो आपने पीटी के समय आवेदन में फिलअप किया है प्रमाण पत्र संख्या, वही संख्या के नाम से आपको वहाँ पे ओरिजिनल आपको प्रस्तुत करना पड़ेगा काउंसलिंग के समय। तो ये आपको डिटेल है और उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग का सारा कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा और अब आप लोग हमें जो है कम रिप्लाई करेंगे, कम क्वेश्चन करेंगे इस इशू पे लेकर के। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।